ये बच्ची अभी आठ दस बरस का है।
हम्म।
यही हमारा हंजोड़ी है कि देखिए अभी शिक्षा पर इसको ध्यान दिया जाए, संगीत पर नहीं।
चाचा जैसे कहें कि संगीत खत्म करना चाहिए और क्या नाम है बस पढ़ाई कराएं, संगीत क्या बाधा डालेगी उसके पढ़ाई में?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
पहला इसी इसी स्कूल में हम सिखलाए हैं, जो इसको इनाम कम से कम पूछिए सलोनी से बोला के कि पहला इनाम सलोनी बेटी इधर आ जा।
हाँ हाँ हाँ, बताइए बताइए। ये कह रहे हैं कि संगीत जो है बंद हो जाना चाहिए, बस पढ़ाई पे ध्यान देना, जो होना था हो गया, अब संगीत पे नहीं।
इतना बड़ा बलि आप लोग कर रहे हैं तो इसका आगे चल के क्या होगा?
एक लड़की जब वायरल हुई तो पूरा रुख ही बदल गया। यहाँ पर हम आए और हम देखिए आपको पूरी तस्वीर दिखाएंगे। यहाँ पर ये देखिए, ये एंट्रेंस है, ये गेट है सलोनी के घर का, ये गेट है। ये देखिए, ये यहाँ पर ये एक नल लगा हुआ है और एक कमरा ये है और ये मिट्टी का मकान है। ये दो कमरे ये हैं, यही तीन कमरे हैं और यहीं से आप, यहीं आप लोग रहते हैं।
जी। जी।
अ, पिताजी कहाँ पर रहते हैं?
मजदूरी करने कहीं बा, कहीं बाहर गए हुए हैं हमारे पापा।
अच्छा, मतलब बाहर ही, माताजी भी हैं यहाँ पर, तो अ, इनके पिताजी बाहर रहते हैं?
हाँ, बाहर गइल है।
अच्छा, क्या काम करते हैं?
मजदूरी, पढ़ल लिखल है नहीं तो का करम।
अच्छा, अ,
हम्म। खाँची कुदारी रोड में काम चलल तो वही में करी ना काम।
अच्छा अच्छा।
हम्म।
आप क्या करती हैं?
ती खेती के दिन आवला तो कोई धान रोपे के दिन आवला तो धान रोपे जाली, काटे के दिन में काटे जाली, आ उ आलू कोड़ात रहे त आलू बुने जात रही।
हम्म, हम्म,
अब तो घर ही रहत है।
हम्म,
हाँ, कबो काम करत भर में सब कुछ जुट जाला, जब बढ़ जाता कुछ बड़ी दिक्कत हो जाला।
हम्म। अच्छा, एक माँ होने के नाते जब बच्ची पहली बार अ, वायरल हुआ, इस तरीके का चीज़ हुआ, लोग आने शुरू हो गए, मीडिया वाले लोग आने लगे, कुछ सरकारी लोग आने लगे, मन में क्या आ रहा था कि कैसा लग रहा था आपको?
जी, अच्छा लग रहा था सर।
हम्म, कितना खुश थी?
खुश तो है यही।
अ, एक माँ, आप माँ हैं और एक अलग अनुभव होता है ना कि इतने साल से हैं, कभी कोई हमारे वहाँ आया नहीं, बहुत सारी चीज़ें, तकलीफ बहुत हुई होगी, बहुत कुछ झेलना भी पड़ा होगा। जो स्थिति है आप देख भी सकते होंगे किस तरीके के, किस परिस्थिति के साथ ये बच्ची अपनी पढ़ाई अगर सरकारी स्कूल में जा रही है। आज सरकारी स्कूल बेहतर तो ज़रूर हो गए हैं, लेकिन आप जानते ही हैं उनकी स्थिति, उन स्कूलों में बच्चे कौन जो आर्थिक रूप से उतने सक्षम नहीं होते हैं वही जाते हैं। कभी दुख आया होगा, कभी सुख भी आया होगा, लेकिन अब जो चीज़ें आपकी बच्ची, जो कहते हैं ना कि बच्चियों को प्यार देना चाहिए उसको, कितने बच्चे हैं पहले ये बताइए आप?
बच्चों के प्यार, तो बच्चों के तो प्यार रहला।
हाँ, नहीं नहीं, अभी आपके बच्चे सलोनी के अलावा और कितने बच्चे हैं आपके?
ये दो बच्ची आ एक वो बाबू।
अच्छा, दो लड़कियां और एक लड़का है।
एक लड़का। हाँ।
तो सबसे ज्यादा प्यार किसको करती है?
सबके प्यार करते हैं, जो करते जे ना करते उस माई के तो प्यार उतना ही बा।
हाँ, सबका एक बराबर।
सबके एक बराबर।
हाँ।
हम्म।
तो अ, वो भी बच्चे पढ़ रहे हैं, पढ़ा पढ़ा रही हैं?
नहीं, वो बच्ची के शादी हो गई।
ये अच्छा, वो बड़ी लड़की है आपकी, उसकी शादी हो गई है। फिर उसके बाद सलोनी है, फिर वो बाबू है।
ना बाबू है तब सलोनी है।
अच्छा, मतलब सलोनी सबसे छोटी है।
सबसे छोटी।
छोटी है।
हाँ तो ई तो छोट बे त मने एकरा त ज्यादा सब कोई मान जान करबे करला।
अच्छा। हाँ, हाँ।
हाँ।
तो छोटे सबसे प्यारे होते ही हैं।
हाँ।
हाँ?
हम्म।
मार भी पड़ता होगा क्यों? छोटे लोग मार भी खाते हैं।
उत, उतना भी नहीं हम मार खाते हैं।
हाँ।
जी।
मार खाने वाला काम नहीं करती हो।
नहीं।
<laughs> झूठ मत बोलो, सही सही बताओ।
<laughs> हम मम्मी से पूछ ले, मैं कभी पिटाई ही नहीं, उतना भी नहीं पिटाई हूँ।
उतना अंतिये ना करले के पिटा ले ना उतना जोन काम कही ना तो उ कामो भी कर देवेले तो के एकरा बोली।
खाना उना
हाँ।
हाँ।
बना के तो स्कूल जा
ये दादी हैं, देखिए क्या कह रही हैं। हाँ।
खाना उना बना के चल जाला तो ऐसे ही चल गए खैलू नहीं खे।
अच्छा, खाना बना के स्कूल जाती है
हाँ खाना बना के जाते हैं।
और अभी खाना नहीं खाई है।
हाँ वहाँ खैले हो क्या जानी स्कूल में बनल हो तो।
हाँ। ये दादी एक बात बताइए, आपकी नतनी बहुत मतलब पूरे देश में वायरल हो गई है, बहुत लोग जान गए हैं आपकी बच्ची को, कैसा लग रहा है?
हाँ बाबू जब बढ़िया से। हाँ हाँ बढ़िया लग रहा है। तो भगवान दया करत गुरुजी कि बढ़िया से निके सुखे बढ़िया से तनी पढ़ लिख लेत इहे न कहब।
बढ़िया लग रहा है ना? हाँ, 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 सही बात है।
हाँ पढ़ लिख ली है तो अपन ठीक न बा।
हाँ, ब- अभी और पढ़ाएंगी बच्ची को?
हाँ पढ़ी है।
हम्म,
बी ए बी ए से कम ना पढ़ी है बी ए तक पढ़ी है।
पढ़िए।
हाँ पढ़ी।
एक दादी, एक माँ के बाद जो दादी का ओहदा होता है, कितना प्यार आता है कि जब इतना नाम कर रही है बच्ची।
बहुत खाना दाना बनावे में फर्स्ट है।
हाँ, हर काम में बहुत तेज है।
हाँ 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 सब काम में।
हम्म। कभी ब- डांटी डांटती उटती नहीं है आप?
नहीं काहे के डांटी।
झूठ मत बोलिएगा, हर बच्चे हम हम तो अभी तक मार खाते हैं। हम्म।
नहीं काम काम ना करिए तो के करतई।
हाँ,
उहे काम करिए खाना उना बना के खाना उना खिया उआ के चल जइहे हमरा के।
हाँ, हाँ,
अभी अपन काम पर कहीं चल जइहे।
हम्म, काम करती है।
हाँ।
सलोनी के अंदर देखिए आप, अ, उनकी दादी भी हैं, उनकी माता जी भी हैं, उसके काम मतलब सुबह आप सोच सकते हैं कि बच्ची स्कूल जाती है, उसके पहले पूरे घर का काम करती है, खाना बनाती है, क्यों?
हाँ खाए मिलजुल के बना देना जा।
आप दोनों लोग मिलके करती हैं, और आती भी होगी तो कुछ काम करती होगी।
हाँ आ ना। हाँ ना तो फिर सुबह के काम रहला तो हम चलियो जी ना उहे खाए बनावला।
अच्छा अच्छा।
हम्म।
ये परिवार के लोग थे और यहाँ पर मतलब कहते हैं ना कि जब हम आए तो हमको बड़ा अलग सा लगा, एक अपनापन सा लगा। और यहाँ पर एक चाची हैं जो चंडीगढ़ रिटर्न है, इनसे हम आपको मिलाते हैं, इसी गांव की हैं और चंडीगढ़ से वापस आई हैं। कब आई हैं चंडीगढ़ से?
बहुत दिन लगल बहुत दिन तीस पैंतीस चालीस वर्ष हो लगल।
बहुत दिन हो गया है। हाँ, लेकिन आपकी मुस्कान तो बहुत अभी भी सही है।
हाँ।
<laughs> ये बताइए कि बच्ची इतना नाम कर रही है, कैसा लग रहा है आप?
हम्म, बहुत बहुत खुशी की लाल है, बहुत खुशी की बात है।
हाँ। आप दादी लगेंगी बच्ची की?
दादी लगला।
दादी लगती है ना।
हम्म।
आपके कितने बच्चे हैं?
चार सौ, दो लड़की दो लड़का।
चार, चार बच्चे हैं।
हाँ।
ये बताइए कि जब गांव जवार में इस तरीके से बच्चे नाम करते हैं, कितना कितना खुश?
बहुत अच्छा शोर होता है, बाप दादा के नाम चलता है।
हाँ,
हाँ, आवे लगा का चाहिए तो नामे न कमाना चाहिए कि बाप दादा बेटा जमा तो बाप के नाम करला कि हाँ बेटा बा तो बेटौती करे तब तो बेटा जाने।
हाँ, हम्म, हाँ, हम्म, हाँ।
यही बात।
अच्छा चाची, एक बात बताइए, लड़कियों के साथ बहुत पक्षपात होता है। पक्षपात मतलब कि लड़की हो गई तो आज से पुराने जमाने में भी लड़की हो गई तो बोझ मानते थे लोग। सही सही बताइएगा, अब अब कुछ बदला है कि नहीं?
बोझ बदला नहीं है, जानिए अपना व्यवहार बदला है।
हम्म, हम्म, अच्छा,
लड़की लड़का के दोनों को बराबर करना चाहिए, मानना चाहिए, खिलाना चाहिए, ओढ़ाना पहनाना चाहिए।
हाँ, हाँ। पहले यही बिहार था जहाँ पर नहीं मान जान होता था लड़कियों को।
नहीं, गलत बात। जो लड़का है सो अपना घर में रहेगा और लड़की के करेंगे तो अब आन का घर जाएगा, तो लड़की को ज़्यादा मानना चाहिए।
हम्म, हम्म, ज्यादा मानना चाहिए।
सही बात है,
क्या जबरदस्त सोच है दादी की। लड़का जो है यहीं रह जाएगा, लड़की बाहर चल जाएगी तो जब तक है तब तक उसको अच्छे से रखो, उसको प्यार दो, और वही लड़की तो आज नाम रोशन कर रही है, कर रही है ना।
नाम रख सके। सही बात है सर, यही बात,
लड़कियां हेलीकॉप्टर भी चला रही हैं चाची आजकल।
सही बात है, सही बात है, सही बात है,
हाँ? अच्छा, एक बच्ची है यहाँ पर, क्या नाम है बेटा?
निशा निशा kumari।
निशा। ये बताओ, आज के डेट में लड़कियां ज्यादा आ गए हैं कि लड़के?
लड़कियां लड़का दोनों भी हैं।
दोनों है ना, लेकिन लड़कियां किसी से कम नहीं है।
सही बात है।
नहीं।
नहीं कम का है।
हाँ, अभी मैं देख रहा था तुम वीडियो शूट भी कर रही थी, <laughs> ब्लॉग बनाती हो
यस। नहीं भैया बनाते हैं।
और उनको मदद करती हो।
हाँ।
ये देखिए छोटी छोटी बच्चियां और बिहार के, मतलब कहते हैं ना कि जहां पर बुनियादी सुविधाएं इंटरनेट से लेके बहुत सारी चीजें, यहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन भी उतना अच्छा नहीं है, लेकिन तब भी एक ललक, एक कहते हैं ना कि एक जुनून है जो इनके गांव के लोगों में भी दिखता है, इन बच्चियों के बीच में भी दिखता है, और एक अलग सा अनुभव हमको यहाँ पर आने से मिला। बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारे इनके जहन में सवाल चल रहे हैं, तो इन्होंने कहा कि अगर आप बुरा ना माने तो मैं क्या पूछ सकता हूँ, तो मैं इन्हीं से जानने की कोशिश करूंगा कि क्या सवाल है और ये क्या पूछना चाहते हैं। पहले नाम बताइए अपना।
मेरा नाम धर्मराज मेहता है।
जी, तो क्या सवाल है आपके?
सवाल यही है सर, सर सवाल यही है हमारा, ये देखिए सर, ये बच्ची अभी 8-10 बरस का है।
दूर नहीं जाइए, इधर। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म,
यही हमारा हंजोड़ी है कि देखिए अभी शिक्षा पर इसको ध्यान दिया जाए, संगीत पर नहीं। ये हमारे बगल के लड़की है, अपना लड़की है, इसको सर शिक्षा पर ध्यान दिया जाए।
हम्म, हम्म, हाँ, संगीत पे नहीं।
अभी संगीत के लिए कोई ज़रूरी नहीं है, जो हो गया सो हो रहा है तो चलने दीजिए, उतना तो करेंगे ही, मगर फिर भी सर ये अभी पहले
हाँ, हम्म, हम्म। तो अगर आपने ये सवाल पूरा कर लिया है तो एक सवाल का जवाब मैं आपको दे दूं और आपको बता भी दूं, संगीत एक विधा है, एक माध्यम है और एक अभिन्न हिस्सा है।
हाँ बोलिए सर।
जब आप पढ़ने जाते हैं ना तो उसमें बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं, उसमें कला भी होती है, उसमें म्यूज़िक भी होती है, उसमें हिंदी भी होती है, इंग्लिश भी होती है, मैथ भी होती है, उसमें संगीत भी होती है, समझ रहे हैं, सब कुछ होती है उसमें। तो क्या आपको लगता है वो संगीत उसकी पढ़ाई में वा- बाधा डालेगी?
देखिए सर, बाधा की बात नहीं हम बोल रहे हैं।
हम्म हम्म यहाँ कुछ लोग और हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे।
देखिए अभी
ये बताइए, क्या बच्ची संगीत जो वो कर रही है, चाचा जैसे कहें कि संगीत खत्म करना चाहिए और क्या नाम है बस पढ़ाई कराएं, संगीत क्या बाधा डालेगी उसके अ, पढ़ाई में?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, अगर जो आप अपने स्कूल में भी जाते हैं ना तो वहाँ पे भी आखिर सलोनी वायरल कैसे हुई है?
हम्म हाँ हाँ
स्कूल के ही माध्यम से हुई है, क्योंकि स्कूल में ही उसको गाना गाने के लिए बोला गया था।
क्या कहना?
वो संगीत पहला इसी इसी स्कूल में हम सिखलाए हैं, जो इसको इनाम कम से कम पूछिए अब सलोनी से बोला के कि पहला इनाम सलोनी बेटी इधर आ जा,
हाँ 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 बताइए बताइए। हाँ हाँ हाँ
जो इसका शिक्षा देने के लिए पढ़ाई के आ, गाना के लिए जो माध्यम से थे, पूछिए क्या क्या हम ये स्कूल में अलीनगर में किए हैं, पूछिए, यही बतलाए।
ये कह रहे हैं कि संगीत जो है बंद हो जाना चाहिए, बस पढ़ाई पे ध्यान देना, जो होना था हो गया, अब संगीत पे नहीं। क्या गलत है कि सही है?
बड़े पापा अपने मतलब अपने से सही है लेकिन पढ़ाई के पढ़ाई भी ज़रूरी है और पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद भी सब सही है।
बस अब बताइए सर, यहाँ कम से कम सौ डेढ़ सौ मीडिया वाले आ गए, रात दिन इसका यही चलेगा तो इसका पढ़ाई का भविष्य के बाद क्या होगा आगे तक चल के?
संगीत भी
इतना बड़ा बलि आप लोग कर रहे हैं तो इसका आगे चल के क्या होगा सर?
मतलब नहीं नहीं, मैं आपको बता दूं, अगर कोई समाज में अच्छा काम करता है, अच्छा या बुरा, मीडिया पर्सन है हम लोग और बहुत दूर दूर से आते हैं, कोई दिल्ली से आता है, कोई मुंबई से आता है, कोई गोरखपुर से आता है, कोई बिहार से आता है।
इसका यही जवाब दीजिए।
क्यों आते हैं? क्यों आते हैं? सिर्फ और सिर्फ एक पहलू को दिखाने के लिए। क्लास एट में पढ़ने वाली लड़की इतनी छोटी सी, उसके मन में इस तरीके की भावना जब आती है कि वो समाज के लिए अपने गाने के स्वर से, आज के डेट में अश्लील गाने भी चल रहे हैं समाज में, लेकिन इस बच्ची ने इतना अच्छा गाना गाया है और समाज के हित में गाना गाया है तो वायरल हुई है। जब कोई वायरल होता है ना, जब कोई कोई चीज वायरल होती है तो वो परिस्थिति बदल जाती है। गलत कह रहा हूँ कि सही कह रहा हूँ? अगर कोई भी एक ऐसी चीज अगर वायरल होती है तो पहले की अपेक्षा वो चीज बदलती है कि नहीं बदलती?
बिल्कुल बदल जाता।
आप लोग क्या कहेंगे, बदलती है?
बिल्कुल बदलती है।
बदलती है। और समाज का एक हिस्सा है, जब मीडिया कर्मी कहीं पहुंचते हैं उस हिस्से को दिखाना ही चाहते हैं ना।
बहुत बढ़िया है, दिखाना चाहिए। और कहीं ना कहीं आज इस लड़की को जाना गया है तो कहीं ना कहीं मीडिया कर्मियों के बदौलत जाना गया है।
हाँ
और जैसे चाचा जी कह रहे हैं कि उसका शिक्षा खराब और महोदय आपको जानना चाहिए कि आज इस लड़की को अगर कोई मान और सम्मान मिला है तो मीडिया कर्मियों के चलते।
हम्म इनको लग रहा था कि बच्ची की पढ़ाई कहीं ना कहीं बाधित हो रही है, लेकिन इससे बाधित नहीं होगी। संगीत एक विधा है, वो उसको सीखेगी, उसके साथ पढ़ाई भी चलती रहेगी और लोगों के बीच में भी वो रहेगी।